अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ Ghee rice की वीडियो जो हमारे बावर्ची ने बनाया है। लास्ट वीडियो में मैंने आपको चिकन कोरमा किस तरीके से बनाते हैं वो वीडियो शेयर किया था। तो इस वीडियो में हम Ghee rice किस तरीके से बनाते हैं वो देखेंगे। चलिए बिस्मिल्लाह कहते हुए शुरू करते हैं रेसिपी को। तो सबसे पहले इन्होंने शामिल किया है दो लीटर तेल और मसाले देख लेते हैं। हाफ़ के जी अदरक और हाफ़ के जी लहसुन इन्होंने लिया है और इसी के अंदर शामिल कर रहे हैं हरी मिर्च, पंद्रह से बीस हरी मिर्च इन्होंने लिया है। और इसी के अंदर शामिल कर रहे हैं गरम मसाले, लौंग, इलायची और दालचीनी। करीबन ट्वेंटी ग्राम्स जितना लग रहा है मुझे। और इसी के अंदर शामिल कर रहे हैं नमक हस्ब ज़ायका। यहाँ पर तेल अच्छे से गर्म हो चुका है और अभी इसके अंदर शामिल कर रहे हैं एक के जी स्लाइस्ड ऑनियन। और ऑनियंस को ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ थोड़ा सा तेल में सौते करना है। और इसी के अंदर शामिल करेंगे मसाले जो अभी मैंने आपको बताए थे, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और गरम मसाले। और इसी के अंदर शामिल किया है थोड़ा सा पानी ताकि मसाले जल ना जाए। ऑनियंस को ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ थोड़े से पिंकिश कलर हो जाए तो इसके अंदर हम मसाले डालेंगे। अदरक, लहसुन और गरम मसाला इसके अंदर शामिल किया है। और जैसे ही इसके अंदर की कच्ची स्मेल चली जाती है, ये शामिल कर रहे हैं एक लीटर दही। दही को भी अदरक लहसुन के मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करते हुए पकाएंगे। इसे कम से कम दस मिनट तक पकाएंगे। ये दस मिनट के बाद आपको बता रही हूँ, ये इसके अंदर शामिल कर रहे हैं पानी। पानी इन्होंने दस लीटर शामिल किया है।
पानी यहाँ पर तेज़ी से पक रहा है तो इसे इसके अंदर शामिल कर रहे हैं मटर, कच्चे मटर। मटर को एक फाइव मिनट्स तक इसे पकाने वाले हैं। ये फाइव मिनट्स के बाद इसके अंदर शामिल कर रहे हैं भीगे हुए चावल। पूरे दस के जी चावल इसके अंदर शामिल किया है इन्होंने। एक घंटा पहले चावल को अच्छे से धोकर रखा था। अभी वो शामिल कर रहे हैं गाजर, पुदीना, आधा कट पुदीना इन्होंने लिया है, यानी कि हाफ बंच अच्छे से धोकर लिया है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए पकाएंगे। और अब ये इसके अंदर शामिल कर रहे हैं हाफ लीटर दूध। दूध को डालने के बाद इसे अच्छे से पकाएंगे जब तक कि चावल सेवेंटी परसेंट तक अच्छे से गल ना जाए और पानी इसके अंदर का खुश्क हो ना जाए, तब तक इसे हमें अच्छे से पकाना होगा। ये पंद्रह मिनट के बाद आपको बता रही हूँ, चावल में का पानी खुश्क हो चुका है। अभी ये चावल भी सेवेंटी परसेंट तक पके हुए हैं। अभी इसे दम पर छोड़ देंगे। को दम करने के लिए चूल्हे पर एक तवा रखा है इन्होंने और हाई फ्लेम पर रखते हुए इसे पतीले को ऊपर रख रहे हैं और इसे कपड़ा डालकर एक प्लेट से अच्छे से ढका है इन्होंने और इसी के ऊपर एक अच्छा सा वेट रख देंगे ताकि इसकी स्टीम बाहर ना चली जाए। दस मिनट तक लो फ्लेम पर रखकर इसे अच्छे से दम किया है। ये देखिए कितने खिले खिले चावल निकले हैं। Ghee rice बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बना था। आप इस रेसिपी को ज़रूर फॉलो करें। और ये मेरी वीडियो आपको पसंद आ रही हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मुझे आगे बढ़ने में मदद करें। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी वीडियोस ज़रूर पसंद आई होंगे। फिर मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।